हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं उम्मीद करता हूं cryptocurrency market को देख के इस टाइम पे आप भी एक्साइटेड होंगे और एक क्यूरियोसिटी होने शुरू हो गई होगी कि भैया मार्केट के अंदर हो क्या रहा है। और अब जो लोग portfolio को देखना भूल गए थे, हर पाँच दस मिनट के अंदर अपना फ़ोन निकाल के इस टाइम पे portfolio देख रहे हैं। मेरा एक दोस्त है, sixty five sixty six thousand dollars पे जब bitcoin का प्राइस आया, वो मुझसे कह रहा क्या मैं अब ले लूँ? मैंने कहा भाई अब ले ले, तुम तो महाज्ञानी हो। पचास हज़ार डॉलर पे जब था और वहाँ पे आप कह रहे थे कि पच्चीस तीस हज़ार डॉलर आएगा, तो पच्चीस तीस हज़ार डॉलर का वेट करो ना भैया, इतनी जल्दबाजी क्यों कर रहे हो? और यहाँ पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको यहाँ पर ज्ञान की बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन लॉजिक के बिना, बिना रीजनिंग के यहाँ पर किसी ने बोला दस हज़ार आ जाएगा, बीस हज़ार आ जाएगा, पचास हज़ार आ जाएगा। अरे आ जाएगा तो आ जाएगा ना, लेकिन अगर आपको नॉलेज होगी, bitcoin पे कॉन्फिडेंस होगा, तो यहाँ पे आप सिर्फ टिकना है आपको, बाकी काम cryptocurrency मार्केट और bitcoin यहाँ करता दिखेगा। लेकिन जैसा हम उम्मीद कर रहे थे और पिछले डेढ़ दो महीने से आपके साथ में एक टारगेट हम लेके चल रहे थे, कुछ गोले बनाए हुए थे, वहां रेजिस्टेंस मिलेगी और उनको पार करेगा तो अगले लेवल पे। तो जो पांचवा गोला था या सर्कल था वो था सिक्सटी नाइन से सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स, और वहां पे अभी आप देखो इसको रेजिस्टेंस फेस bitcoin कर रहा है। लेकिन यहां पर कब ये ब्रेकआउट कर सकता है और क्या शॉर्ट टर्म में हो सकता है वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन पिक्चर बहुत बड़ी है और हमें यहाँ पे सिर्फ शांति से बैठना है और जो होल्ड करके रखा हुआ है उसको रखना है। क्योंकि आप सब एक कॉमन सवाल जो है हमसे पूछ रहे हो कि भैया bitcoin तो बढ़ रहा है, लेकिन ऑल्ट COINS, मेरे ज़्यादातर भाई बहन ऑल्ट COINS लेके बैठे हुए हैं। ऑल्ट COINS मतलब जो दूसरे कॉइन है उनका क्या होगा सर, उसका बताओ। ये सब तो चलो अच्छी बात है कि bitcoin भाग रहा है, लेकिन अगर हिस्ट्री को खंगालोगे, इतिहास को देखोगे तो आपको एक आइडिया लगेगा कि bitcoin को फॉलो करते हैं ऑल्ट COINS, और एक ऐसा टाइम आता है जब bitcoin भागता है और ऑल्ट COINS उससे डबल ट्रिपल स्पीड में भागते हैं। उसकी झलकी यहाँ पे हमने bitcoin के साथ में कुछ COINS में देखी भी है। लेकिन यहाँ पर bitcoin की डोमिनेंस बढ़ रही है और ऑल्ट COINS अभी थोड़ा सा देखोगे तो एक थोड़ा सा थोड़ा सा स्लो हो गया है या थोड़े से गिरते दिख रहे हैं, लेकिन ये यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं रहने वाला है क्योंकि bitcoin एक फेस कर रहा है रेजिस्टेंस और सबको पता है ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। लेकिन bitcoin अगर इसके पार गया तो ये सारे COINS आपको जो अभी थोड़ा बहुत वेट करते दिख रहे हैं ये भी भागते दिखेंगे। सिर्फ आपको यहाँ पे पेशेंस दिखाना है, सब्र दिखाना है और जो कॉइन आप लेके बैठे हो इसको लेके यहाँ बैठे रहो। और यहाँ पर अगले तीन महीने से लेके जो पंद्रह महीने हम बोल रहे थे ना, अगले सौ दिनों का कमाल सितंबर में यही बोल रहे थे ना, अब ये देखो ना, कमाल होता दिख रहा है ना। तो बस यहाँ पे पॉपकॉर्न खाओ, शांति से तमाशा देखो और जो कोई बोल रहा है उसको सुनो। हाँ भाई ठीक है, हम देख लेंगे। यही बोलता था ना मैं जब पचास हज़ार डॉलर पे आया था कि कोई आपसे ये बोले कि bitcoin यहाँ से नीचे जाएगा या cryptocurrency मार्केट गई, तो हम क्या बोलते थे, तू भाई बहुत बढ़िया बात कर रहा है। अपने दिमाग के अंदर वो बातें घुमा के डर पैदा करने से बेटर है कि यहाँ पर ये सारी चीज़ों को समझो। अब एक बड़ा सवाल जो निकल के आता है कि bitcoin का ऑल टाइम हाई कब कब टूटेगा, क्या इसके टारगेट हो सकते हैं और क्या यहाँ से एक बड़ा बुल रन ट्रिगर हो सकता है, उस बारे में तो मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा ही। साथ के साथ में कुछ कॉइन्स, यहाँ पर बड़े coins five x ten x वो वाले कॉइन्स अभी भी ऐसे लेवल पे है कि यहाँ पे एक एंट्री बनाई जा सकती है, उसके बारे में बात करूंगा। और हम लगातार शेयर कर ही रहे हैं और इसलिए कर रहे हैं कि भैया अगर यहां से ट्रेन छूटी, bitcoin ऑल टाइम हाई के पार गया, ऑल टाइम हाई को अच्छे वॉल्यूम से इसने ब्रेक किया, तो ये सारे कॉइन्स फिर पकड़ नहीं पाओगे आप। फिर यहाँ पे फिर वही मेरे दोस्त वाली बात हो जाएगी कि पचास हज़ार डॉलर पे कह रहा था पच्चीस हज़ार डॉलर आएगा और अब मुझसे ही पूछ रहा है कि पैंसठ सड़सठ हज़ार पे खरीद लूँ। तो ये आपके साथ ना हो, इसलिए कहते हैं कि भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जब लोग ऑल टाइम हाई की बात नहीं कर रहे थे ना, पच्चीस तीस हज़ार डॉलर पे जब bitcoin का प्राइस था, हमने ही बोला था, शायद हमारी वीडियोस होंगी और एक नहीं दसियों वीडियो होंगी जिसके अंदर हम बताते थे कि इंडिकेटर्स, चार्ट, इंफॉर्मेशन ये कहती है कि हाफिंग से पहले जो कभी नहीं हुआ कि bitcoin ने अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेक किया हो, वो करेगा और सत्तर हज़ार डॉलर जाएगा। हुआ था कि नहीं हुआ था? तो यहाँ पे ज़्यादातर अगर आप बड़ी पिक्चर देखोगे तो इन्फॉर्मेशन हमारी आपके काम ही आने वाली है। और ये जो सौ दिन की बात कर रहे थे, पंद्रह महीने की बात कर रहे थे, ये हम आपको अगस्त सितंबर से लगातार बोल रहे हैं ना, तब बहुत सारे लोग हमें कमेंट कर रहे थे कि भैया कुछ नहीं होने वाला। अब कुछ नहीं होने वाला वो आपके सामने है। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, हम तो आपको यही समझा सकते हैं और यही सिखाने की कोशिश कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आपका काम है, आप आप आपका पैसा है, आप डिसाइड करो। लेकिन अगर आपको हमारा कंटेंट समझ में आता है तो सबसे पहले वीडियो आगे बढ़ाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। इतनी मेहनत आप कराते हो तो हम भी उम्मीद करते हैं कि ये जो बुल रन है जिसका एहसास होने लगा है, हम भाई बहन जितने भी हैं सब मिलके इसको एंजॉय करें। और जब आपके कमेंट ऐसे आते हैं कि दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस में हमने हिम्मत खो दी थी और यहाँ से आज हम प्रॉफिट में हैं या आपकी वजह से बचे हुए हैं, आपकी बातों की वजह से बचे हुए हैं, तो दिल को सुकून मिलता है।
यहां पर मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हम हंड्रेड परसेंट सही होते हैं, लेकिन अगर बड़ी पिक्चर में देखोगे तो हम आपको क्या समझाने की कोशिश करते हैं, सिर्फ टिके रहो, अच्छे COINS में बने रहो। ये क्या गुनाह करते हैं हम अगर आपको ये बात बोलते हैं? मैं ये नहीं बोलता हूं कि यार कई COINS जो हैं नीचे भी जाते हैं, लेकिन अल्टीमेटली गोल क्या है, पर्पस क्या है, उसको पहचानो। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में डिफरेंस क्या है उसको पहचानो। पोर्टफोलियो कैसे मैनेज करते हैं उसको पहचानो। अब ये सारी बातें बोलते हैं, क्या गलत करते हैं? अगर आपको आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे साथ भी, भी शेयर कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नए हो पुराने हो, नहीं किया है चुपचाप वीडियो जाके देख जाते हो तो कर लिया करो यार, इतना तो हमारा भी सपोर्ट कर दिया करो। लेकिन आगे बढ़ने से पहले सारा मुद्दा है कि bitcoin के अंदर खेल क्या चल रहा है। bitcoin के अंदर दो बड़ी चीजें हैं जो इस टाइम पे हो रही हैं। एक तो यू एस ए का इलेक्शन, जिसका हमने आपके साथ में चार्ट एक हफ्ते पहले शेयर किया था जब bitcoin का प्राइस साठ हजार डॉलर के आसपास था कि भैया यहां पर जब भी इलेक्शन होते हैं अक्टूबर नवंबर दिसंबर यूजुअली अच्छा ही होता है। उसके अलावा इलेक्शन के आसपास मोमेंटम आती है और वही अभी हमें आते दिख रही है। अब यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप की लीड जो है अच्छी खासी होगी अगर पॉली मार्केट पे देखते हैं तो ये एक आइडिया लगता है कि यहाँ से bitcoin बहुत अच्छा करता दिख सकता है अगर ट्रंप आते हैं। ट्रंप एक तो वैसे भी प्रो हैं और डोनाल्ड ट्रंप की बात करते हैं, यू एस के प्रेसिडेंट जब भी बनता है उसके इलेक्शन के आसपास cryptocurrency मार्केट भी हीट करती है और वही चीज़ अभी हमें होते दिख रही है। एक तो ये तो उम्मीद है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड की बात करते हैं तो वो तो ये भी कहते हैं कि भैया डेढ़ लाख डॉलर तक bitcoin का प्राइस जा सकता है, डोनाल्ड ट्रंप आ जाते हैं इस साल के एंड में। और इलेक्शन के आसपास अभी रिसेंट स्टेटमेंट में भी ये कह रहे हैं कि ऑल टाइम हाई को छूता दिख सकता है और पहले उनकी स्टेटमेंट थी कि एक लाख डॉलर भी जाता दिख सकता है। और जिस हिसाब से bitcoin के अंदर मोमेंटम आ रही है और एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक किया, उसके बारे में मैं आगे बताऊंगा, तो ये जो है एट्टी थ्री थाउजेंड डॉलर्स और एक लाख डॉलर भी आपको जल्दी ही लगता दिख सकता है। ये तो थी एक बात। दूसरी बात, bitcoin के ई टी एफ वालों का खेल हमसे छुपा नहीं है। जब लोग परेशान हो रहे थे ना पचास हजार डॉलर पचपन हजार डॉलर पे कि टिकेगा कि नहीं टिकेगा, बुल रन आएगा नहीं आएगा भैया, ऐसी कमेंट कर रहे थे भैया। और वहां पर ये सारे ई टी एफ वाले और हम अपने आप से भी सवाल पूछ रहे थे और आपसे भी पूछ रहे थे कि भैया वाई, क्यों कर रहे हैं, क्यों ये बाइंग कर रहे हैं। और यहां पर आप देखो सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर्स कल रात को bitcoin ने लगाया और यहां पर लगातार bitcoin ई टी एफ वाले बाइंग एग्रेसिवली कर रहे हैं। एक होता है कि चलो ले लिया, ठीक है सौ दो सौ bitcoin ले लिए। हजारों के अंदर bitcoin डेली लिए जा रहे हैं और ब्लैक रॉक फिडेलिटी ने तो अति कर दी है। तो आप कह लीजिए कल भी लगभग छह हज़ार bitcoin के आसपास इन्होंने लिए। अगर एग्जैक्ट फिगर आपको बताऊं, सिक्सटी एट हंड्रेड bitcoin लिए कल ओवरऑल ई टी एफ वालों ने, उसमें से फिफ्टी एट हंड्रेड अकेले ब्लैक रॉक ने लिए। कल परसों की बात करते हैं तो लगभग चवालीस सौ bitcoin लिए और उससे पहले डेढ़ हज़ार bitcoin के आसपास लिए और उस टाइम पे फिडेलिटी ने लिए थे। तो आप कह लीजिए पाँच सौ छह सौ मिलियन की लगातार बाइंग हो रही है। दो बिलियन डॉलर वर्थ के bitcoin ये पिछले तीन चार दिनों के अंदर ले चुके हैं और इतनी एग्रेसिव बाइंग शायद bitcoin ई टी एफ की अगर हिस्ट्री में जो देखोगे तो लगातार नहीं देखने को मिली है। और ये कितना होता है दो बिलियन डॉलर, आपको बता दूं चौदह पंद्रह हजार करोड़ के bitcoin ये ले चुके हैं पिछले तीन चार दिनों के अंदर, या आप कह लीजिए इस हफ्ते के अंदर। और हम चौदह पंद्रह हजार रुपए portfolio में ऊपर नीचे हो जाएं या चौदह पंद्रह हजार रुपए ही नहीं होते हमारे पास cryptocurrency के अंदर। तो ये ये देखो क्या हो रहा है। अब इसको देख के मैं क्यों ना बोलूं, और हमेशा यही बोलता था कि क्यों ना कॉन्फिडेंस आए। अब यहां पर आगे क्या, एक बड़ा सवाल है। आगे की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर हमने आपके साथ में एक चार्ट शेयर किया था और एक चैनल आपके साथ में शेयर किया हुआ है कि bitcoin जो है जब से ऑल टाइम हाई बनाया है सेवेंटी फोर थाउजेंड डॉलर्स का, एक चैनल के अंदर वो ट्रेड कर रहा है, ठीक है। वो चैनल का जो बॉटम था वो लगातार इसके लिए सपोर्ट का काम कर रहा था और उसी चैनल को ब्रेकआउट करके पचास हजार डॉलर के आसपास आया था। लेकिन यहां पर पचास हजार डॉलर पे फिबोनाची की रेशियो थी, एक गदाधारी भीम था zero point six one eight जो फिबोनाची की रेशियो है, जो कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट होती है, क्योंकि हिस्टोरिकली जब भी उसको ब्रेकआउट किया बुल रन के अंदर उसके नीचे नहीं आया है अपना नया ऑल टाइम हाई बनाने से पहले। तो वहां आया, बल्कि उसके ऊपर ही रहा और वहां से बाउंस बैक कर गया। तो पचास हजार डॉलर जो था ना, वो उसने एक ऐसा मौका दिया था कि भैया ले लो। लेकिन पचास पे वही बात हो जाती है ना, हमारी रिवर्स इंजीनियरिंग होती है, ह्यूमन साइकोलॉजी है कि यार पचास आया है तो चालीस भी आ सकता है, तीस भी आ सकता है। अब सत्तर को छूने की कगार पे तो अब लोग बोल रहे हैं अस्सी हजार आ सकता है, एक लाख डॉलर आ सकता है। तो कैसे हालात बदलते हैं, जज्बात बदलते हैं, ये ये हर इंसान के साथ होता है। लेकिन जो मुद्दा है, जो चैनल का टॉप है वो भी लगातार एक रेजिस्टेंस बन के आ रहा है और एक बार नहीं आया। अगर इस अगर मैं चार्ट को आपको दिखाता हूं तो लगातार वो चार्ट के अंदर देखने को मिलता है। एक दो तीन चार पांच, छठी बार ऐसा हो रहा है इस चैनल के टॉप को ये ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है। और इस बार तो लगभग दो महीने से ज्यादा इसने लगा दिए। और यहां पर अगर आप देखते हो इसको ब्रेकआउट करना जरूरी है, जो कि एक जोन आता है सिक्सटी एट थाउजेंड से सत्तर हज़ार डॉलर का जोन। अब यहाँ पे टेक्निकली कोई रेजिस्टेंस नहीं है। टेक्निकल मतलब क्या होता है, एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है। वो क्या है उसको समझिएगा। टेक्निकल एक चार्ट जो है ना उसकी रेजिस्टेंस है, एक चैनल की जो रेजिस्टेंस है। लेकिन जो फिबोनाची की रेशियो होती हैं या हम कह लीजिए मूविंग एवरेजेस, जिसको हम सीरियसली आपको कहते हैं कि भैया इनको सीख लो तो आपका साठ सत्तर परसेंट काम हो जाए, वो यहाँ पे नहीं होती है। वो दो सौ डे मूविंग एवरेज को जब इसने ब्रेकआउट किया, सीधा ये चैनल का टॉप अभी रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। आप देखो सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर के पार गया और वहां से रिजेक्ट होकर अभी sixty seven five hundred dollars के आसपास चल रहा है। अब यहाँ पे ये जो दो हज़ार डॉलर का जो जोन है वो क्यों इंपॉर्टेंस रखता है उसको समझिएगा। चैनल का टॉप आ गया, प्रीवियस ऑल टाइम हाई दो हज़ार इक्कीस का वो सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स, वो इसके लिए रेजिस्टेंस है। सत्तर हज़ार डॉलर एक साइकोलॉजिकल होता है, सत्तर हज़ार डॉलर bitcoin का प्राइस पहुंच गया तो वो रेजिस्टेंस है। तो साइकोलॉजिकली भी रेजिस्टेंस है, प्रीवियस ऑल टाइम हाई का दिमाग में चलता है वो भी रेजिस्टेंस है, एक चैनल का जिसको अभी ये ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है वो भी टेक्निकली एक रेजिस्टेंस तो बनता ही है ना। तो इतने सारे जो है उसकी वजह से ये लेवल फाइव अगर ये पार करता है तो हमारा जो नेक्स्ट सर्कल आएगा वो आएगा लेवल सिक्स और उसके बाद लेवल सेवन। अब वो सिक्स और सेवन क्या कहते हैं उसको समझिएगा। लेवल सिक्स है लगभग seventy four seventy five thousand dollars, जो कि एक नया ऑल टाइम हाई। जब भी कोई नया ऑल टाइम हाई आता है और उसको जब कोई कॉइन ब्रेकआउट करता है तो वहां रेजिस्टेंस फेस करता है। लेकिन अगर इसके पार गया तो एट्टी थ्री थाउजेंड डॉलर्स भी ये जाता दिख सकता है, जिसकी संभावना हमें नवंबर में लगती है कि वहां तक जा सकता है, जब इलेक्शन अपने चरम पे होंगे, पूरा का पूरा यू एस ए के अंदर माहौल हीट अप करेगा। उसके अलावा अगर बात करते हैं तो यहां पर जो बोफा के सी ई ओ हैं उनका कहना है कि दो इंटरेस्ट रेट कट और एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, यानी कि zero point five basis point और यहां कट होता दिख सकता है इस साल के अंदर। अगर ऐसा होता है तो आप देख लीजिए पिछले इंटरेस्ट रेट कट के बाद में क्या माहौल बनना शुरू हुआ है। और अगर आप देखते हो सी पी आई का डाटा भी पिछले महीने से कम निकल के आया था, तो उसने भी एक माहौल अच्छा बनाया। Bitcoin E T F aggressively buying कर रहे हैं, माहौल अच्छा बन रहा है, यू एस ए के इलेक्शन हो रहे हैं और उसके अंदर bitcoin अच्छा करता है, माहौल अच्छा हो रहा है। अगर हिस्टोरिकली डाटा को देखते हैं, अक्टूबर को देखते हैं, वो भी यहाँ पर पॉजिटिव होता है, माहौल अच्छा हो रहा है। और अगर क्वार्टर के हिसाब से भी देखते हैं, क्वार्टर फोर अच्छा करता है, उससे भी माहौल अच्छा हो रहा है। इतनी बातें तो मैंने उंगलियों पे गिनवा दी, लेकिन अभी कोई अगर यहाँ से अरे कोई नेगेटिव न्यूज़ आ गई उसको दिल पे ले लोगे, ये सारी बातें दिल पे नहीं लोगे आप, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर अब ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी कि चीज़ें क्या होती हैं। अगर सपोर्ट की बात करते हैं तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, उसके बाद sixty three thousand five hundred dollars एक सपोर्ट निकल के आता है, जो कि गदाधारी भीम, जो कि दो सौ डे मूविंग एवरेज है, वो इसके लिए सपोर्ट है। लेकिन अगर क्वार्टर की बात करते हैं तो क्वार्टर वाइज bitcoin, अगर ये quarter one of the biggest quarter होता है अगर हम हाफिंग ईयर की बात करते हैं और पिछली बार दो हज़ार बीस के अंदर एक सौ साठ एक सौ सत्तर परसेंट रिटर्न दिया था, उससे पहले वाले क्वार्टर के अंदर इसने लगभग जब हाफिंग थी दो हज़ार सोलह में सत्तर परसेंट के आसपास, साठ परसेंट के, और एवरेज इस क्वार्टर की रहती है लगभग नब्बे परसेंट के आसपास। मैं मानता हूं कि साठ हज़ार डॉलर पे bitcoin की sixty six sixty five thousand dollar पे क्लोजिंग हुई थी सितंबर की। अगर इसके हिसाब से भी देखते हैं और यहाँ पर हम अस्सी नब्बे परसेंट के कैलकुलेशन लेते हैं तो एक लाख डॉलर से ऊपर दो हज़ार चौबीस में हिस्टोरिकली डाटा के हिसाब से भी, और अगर हाफिंग ईयर को कंसीडर कर ले तो एक बड़ा धूम धड़ाका भी हो तो एक लाख डॉलर छूता आपको दिख सकता है। अब आप मुझे बताइए कमेंट में कि ये जाएगा कि नहीं जाएगा, ठीक है। और अगर आपको हमारी बातें समझ में आ रही हैं तो भैया सपोर्ट कर दिया करो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। इतनी मेहनत करते हो तो एक टैप कर दिया करो, ठीक है, इतना तो आप कर ही सकते हो, उम्मीद करता हूँ। लेकिन यहाँ पर एक बड़ा सवाल है, अब ज़्यादातर लोग नाराज़ हैं, bitcoin बढ़े जा रहा है, ऑल्ट COINS कुछ नहीं कर रहे, bitcoin ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं, bitcoin बढ़ रहा है, ऑल्ट COINS कुछ नहीं कर रहे, क्या होगा क्या होगा। हिस्टोरिकली अगर आप देखते हो तो एक पार्ट टू ऑल्ट सीजन का हमने चार्ट कई बार शेयर किया है। उसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले पैसा आता है bitcoin के अंदर, फिर उसके बाद Ethereum, फिर बड़े COINS के अंदर, फिर हमें meme coins, large cap coins बढ़ते दिखते हैं और फिर हर कोई कॉइन आपको बढ़ता दिखता है। तो यहाँ पर सिर्फ आपने थोड़ा सब्र दिखाना है। bitcoin जैसे ही स्टेबल होगा या सत्तर हज़ार के डॉलर के पार जाएगा या अपने ऑल टाइम हाई के आसपास भी या सत्तर हज़ार डॉलर के ऊपर स्टेबल होता है तो यहाँ पर, या यहाँ पे भी स्टेबल होता है तो ये सारे COINS आपको फटते दिखेंगे। सिर्फ आपने यहाँ पे शांति से बैठना है और अगर आप शॉर्ट टर्म में देख रहे हो तो लाइंस पे ट्रेड करना है। उम्मीद है कि ज़्यादातर COINS अच्छे COINS लेके बैठे हो तो वो आपको अच्छा करते दिखेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर मैं कुछ COINS की बात करता हूँ तो पहला कॉइन है, ये सारे COINS मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का पोटेंशियल रखते हैं और हम बार बार शेयर इसलिए कर रहे हैं, अच्छे COINS अच्छे रेट पे मिल जाएं, टॉप COINS मिल जाएं और उनके अंदर ही रिटर्न मिल जाए तो हमें और क्या टेंशन लेनी। उसमें से सबसे पहला कॉइन हमें लगता है नियर, पाँच डॉलर के नीचे मिल रहा है, साढ़े तीन डॉलर से हम आपको बता रहे हैं, लेकिन हाँ साढ़े पाँच डॉलर इमीडिएट इसका रेजिस्टेंस हो सकता है, लेकिन उसके पार गया तो ये आपको आठ से दस डॉलर कभी भी लगता दिख सकता है और ये बुल रन के अंदर एक बड़ा जो है अच्छा कॉइन निकल के आ सकता है। दूसरे कॉइन की बात करता हूं, meme coin zero point zero two dollar से टू फाइव डॉलर से आपको बता रहे हैं। ऑलरेडी हमारे लेवल से, हमारे बाइंग जब हमने आपके साथ में शेयर किया था चार तीन महीने पहले, उससे ऑलरेडी ये फोर एक्स हो चुका है। इस टाइम पे ज़ीरो पॉइंट वन डॉलर के आसपास चल रहा है। अगर एक यहाँ मिल जाए या एक अच्छी एंट्री देख रहे हो zero point zero eight five dollar के आसपास मिल जाए तो इसके अंदर एंट्री बना लीजिएगा। ये पूरा पोटेंशियल रखता है कि यहाँ पर अच्छा करता दिखे। ब्रेट इसका नाम है और मीम कॉइन की कैटेगरी के अंदर आता है। बेस के अंदर एक मीम कॉइन अगर बड़ा देखते हो तो ये निकल के आ सकता है।
और इसका बाइनेंस पे फ्यूचर है, उम्मीद कर रहे हैं कि ये बाइनेंस पे भी लिस्टेड आपको होता दिख सकता है। और तीसरे कॉइन जैसे म्यू की बात करें, हमने बताना शुरू किया ना zero point zero four dollar के आसपास, और आप देखो zero point zero eight dollar से ऊपर चल रहा है। तो ये COINS आपको अच्छा करते दिख सकते हैं। और अगर आप डॉज और शीबा से उम्मीद करते हो टू एक्स होना, उनके लिए थोड़ा मुश्किल है क्योंकि लार्ज कैप हो चुके हैं, लेकिन ये COINS अभी जो है सौ रैंक के आसपास हैं, उनके लिए ज़्यादा मल्टीपल टाइम रिटर्न देना पॉसिबल है और अच्छे मीम कॉइन मिल जाए तो उसको क्यों छोड़ें। तीसरे कॉइन की बात करते हैं ondo, zero point seven dollar के आसपास अगर ये मिल रहा है, अभी भी इसके अंदर एंट्री बनाई जा सकती है। इस बुल रन के अंदर ये भी मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का पोटेंशियल रखता है, इस पर भी ध्यान रखिएगा। arbitrum, O P, immutable x, मानता, ये सारे कॉइन की बात करते हैं। अगर आप होल्ड करके रखे हो, लेयर टू का अगर खेल चलना शुरू हुआ तो ये कॉइन भी आपको अच्छा करते दिख सकते हैं। आधे डॉलर के आसपास अगर arbitrum मिल रहा है तो एंट्री बनाई जा सकती है। ऑल टाइम हाई तो कोई हमें डाउट नहीं लगता कि ये नहीं जाना चाहिए, लेकिन यहाँ से इमीडिएटली बीस पचास परसेंट ये कभी भी जाता दिख सकता है, कुछ दिन की बात है ऐसा लगता है। aptos की बात करते हैं, sui की बात करते हैं, हमने आपके साथ शेयर किया था, लेकिन sui ऑलरेडी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास है, लेकिन aptos अट्ठारह से बीस डॉलर आपको कभी भी लगता दिख सकता है, या उससे भी ज़्यादा पचास डॉलर तक का भी पोटेंशियल हमें लगता है इस बुल रन के अंदर जा सकता है। तो इस पे भी नज़र बना के रखिएगा। साढ़े आठ डॉलर पे और दस डॉलर के नीचे मिले तो एक एंट्री के लिए सोच सकते हो। हम पाँच डॉलर से आपको बता रहे हैं, ठीक है, लेकिन अगर अभी भी ले लोगे तो ऐसा लगता है ये अच्छा करता दिख सकता है इस बुल रन के अंदर। आखिरी कॉइन है वो है गाला, zero point zero two dollar के आसपास मिल रहा है, तो एंट्री बनाई जा सकती है। हमने लगातार देखा है जब भी ऑल्ट COINS की मोमेंटम आती है, रैली आती है, तो ये कॉइन टू थ्री एक्स तो कभी भी हो जाता है, तो टू थ्री फाइव एक्स तो इसके अंदर potential short to mid term में लगता है और लॉन्ग टर्म में भी ये मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का पोटेंशियल रखता है। तो इस कॉइन पे भी आप नज़र बना के रखिएगा। बहुत सारे लोग पूछ भी रहे थे तो मुझे लगा इसको भी आपके साथ में शेयर कर दें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट तो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आई है और अभी तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ट्विटर टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, thank you, नमस्कार, धन्यवाद।